पंचमुखी हनुमान के बारे में आप बताइए। पंचमुखी हनुमान जी को और तंत्र विद्या को जोड़ा जाता है कई जगहों पे, तो क्या ये सत्य है?
भाई तुम अगर तंत्र से, किसी और छल कपट से अगर हनुमान जी की उपासना करना चाहते हो या किसी का भला बुरा करना चाहते हो तो कभी नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो परम सात्विक हैं।
जी।
श्री हनुमान जी का मतलब इतना समझ लीजिए, जिसको सिर्फ राम नाम से रिझाया जा सकता है, अन्यथा किसी तंत्र मंत्र वंत्र वंत्र पंत्र से नहीं।
हनुमान जी की अगर पूजा करनी हो, जैसे आज एक बहुत नया बच्चा या नया इंसान आज हमारे पॉडकास्ट को सुने पहली बार, और शायद आज मेरा भी एक दूसरा साइड लोगों को दिखा होगा, क्योंकि लोगों को भी नहीं पता कि मैं भी मतलब हमेशा से ही पूजा करता हूँ। अगर कोई इंसान शुरुआत करना चाहता है पूजा करने की, तो हनुमान जी की ही आराधना से शुरुआत करना चाहता है, क्योंकि आज के पॉडकास्ट में उसने सुन लिया कि नौ ग्रह को भी अगर शांत करना हो तो सिर्फ एक देव भगवान, उनको हमें आ, साधना है, तो कैसे शुरू करें, क्या करने से शुरू करें?
जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय सिया राम, श्री राम जय राम जय जय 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 राम।
जय सिया
हनुमान जी ने क्या किया? सुमिरी पवन सुत पावन नामो।
हम्म
हर समय क्या किया हनुमान जी ने? राम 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 राम। सुमिरी पवन सुत पावन नामो, अपने वश करी राखे रामो।
हम्म
राम को वश में करना हो तो उनके नाम से किया जा सकता है, भगवान को वश में करना हो तो उनके नाम से किया जाता है, कोई तंत्र मंत्र विद्या से नहीं। इसलिए हम हर समय जब समय मिले बस एक ही काम करो, राम राम, जो आपका गुरु मंत्र है।
राम नाम जपो।
कलयुग में केवल कलयुग केवल हरि गुण गाहा, गावत नर पावई भव थाहा। कलयुग सम जुग आन नहीं, जो नर करे विश्वास, गाई राम गुण गण विमल, भव तर बिनहि प्रयास। सिर्फ एक भगवान का नाम गाने से कलयुग में भगवान उसके वश हो जाते हैं। आप, आप इस, आप पंचमुखी हनुमान जी की बात करते हैं। पंचमुखी हनुमान की बात अगर करूं तो शंकर कौन है? आरतियां गाते हैं हम शंकर जी की, ओम जय शिव ओमकारा, भोले हरे शिव ओमकारा,
प्रभु हर शिव ओंकारा,
ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा, ओम जय शिव ओमकारा।
विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओंकारा।
उसी में आता है एकानन चतुरानन, फिर क्या कहा शिव को?
कानन चतुरा पंचानन
पंचानन राजे, भोले पंचानन राजे।
राजे हन
पंच आनन, पंच अर्थात पांच, आनन अर्थात मुख।
मुख।
जब शिव के पास पांच मुख हैं और हनुमान जी शिव हैं तो वो पांच मुख वाले हुए कि नहीं?
पांच मुख वाले हुए, बिल्कुल हुए।
मैंने अभी कहा कि हनुमान जी एक ही काम करते हैं, सदा राम जपते हैं। शिव क्या करते हैं? कैलाश पर बैठकर तुम पुनि राम राम दिन राती। कैलाश पर कोई जाए तो एक ही आवाज सुनाई देती है, राम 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 राम। भगवान महादेव से बड़ा राम नाम जापक इस दुनिया में कोई नहीं।
वाह
सदा राम रामेति रामामृतंते, सदा राम मानंद निष्कंद कंदम, नमंतम पिबंतम हसंतम सुजंतम, महादेव राम मंत्र भजंतम नितांतम। एकांत में बैठ कर के जिसको राम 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 जपना आ गया, समझ लेना उसको जिंदगी में जीना आ गया।
वाह। एक और एक जी।
एक मैं और कह दूं, हमारी जिंदगी की सब जिम्मेवारियां पूरी करो। पिता हो तो पिता की जिम्मेवारी, माँ हो तो माँ की जिम्मेवारी, भाई हो तो भाई की, पढ़ाई करो, स्टडी करो, जॉब करो, बिजनेस करो, सब कुछ करो, लेकिन जब समय मिले, आपको लगे अब कुछ नहीं करना, फेसबुक चलाओ, व्हाट्सएप चलाओ, इंस्टा चलाओ, जब रात को सोने लगो और मोबाइल भी दो चार बार नाक पे गिर जाए, थोड़े कहे भाई छोड़ दे मुझे, और मोबाइल भी उठाकर एक और धर दो, उस समय मधुसूदन सरस्वती जी ने कहा है व्यर्थ कालत्वम, उस काल को व्यर्थ मत गंवाना, जो आपका गुरु मंत्र हो, जिस नाम में आपकी इष्टा हो, राम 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 भजिएगा, और कोई साधन नहीं है कलयुग में।
राम जपो। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। इनमें बोला जाता है।
अभी कल मैं चेन्नई, चेन्नई से आ रहा हूँ आपके पास, सुबह ही फ्लाइट से आया मैं।
जी। जी।
जिसके घर में मैं कल, बाबा बैठा है देखो, जिसके घर में कल हम, अ, पाठ कर रहे थे, चाइना में बहुत बड़ा बिजनेस है उनका, तो लखोटिया परिवार, तो उनके घर में पूरे एक एक बच्चे को ये मंत्र याद था।
अच्छा। आहा।
उनके घर के मंदिर के शीशे पर लिखवाया हुआ था उन्होंने, राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम श्री राम नाम वरानने।
राम रामेति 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 मनोरमे सहस्त्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरा।
पार्वती माता भोजन का समय हुआ, शंकर जी ने कहा देवी कहाँ हो, इधर आओ। पार्वती माता ने कहा महादेव अभी तो मेरा भोजन और भजन शेष रह रहा है, अभी मैं पाठ नहीं कर पाई।
हाँ।
शिव जैसे ही पत्नीवत धर्म हो तो शिव जैसा, कभी पार्वती के बिना भोजन नहीं करते।
हाँ।
कैलाश में प्रवेश करते तो जगदम्बा आरती का थाल लेकर खड़ी रहती, आओ महादेव। और एक बार नहीं मिली तो कैलाश में घुसते ही पहला पांव रखते ही भगवान उमा, अंबिका, जगदम्बिका, भवानी कहाँ हो? शिव जैसा प्रेम पत्नी को करने वाला कौन होगा? जब सती जल के मर गई तो जली हुई सती को निकाल करके अपने कांधे पर डालकर चिंगाड़ने लगे भगवान महादेव, और पूरी दुनिया में लेकर के उसको घूमे। जहां जहां एक एक अंग प्रत्यंग गिरा वहां वहां एक एक शक्तिपीठ स्थापित हो गया। इतना पत्नी व्रत धर्म भगवान महादेव के अलावा और कौन कर सकता है? तो वो शिव देवी भोजन का समय हो गया। पार्वती माता ने कहा महादेव आज मेरा पाठ शेष रहता है। शंकर जी ने कहा काहे को पाठ करती हो?
हम्म।
बोले विष्णु सहस्त्रनाम का एक हजार नाम भगवान विष्णु के करती हूँ।
हाँ। बहुत लंबा है वो।
शंकर जी ने कहा इधर आओ, बैठो, एक बार बोलो राम। पार्वती माता ने कहा राम। शंकर जी ने कहा हो गया विष्णु सहस्त्रनाम।
हाँ।
तब विश्वामित्र जी ने राम रक्षा स्तोत्र में यह लिखा है, राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्रनाम तत्तुल्यम श्री राम नाम वरानने। एक बार कोई राम बोल दे तो एक हजार नाम भगवान विष्णु के हो जाते हैं। और तुलसीदास जी ने भी यही विश्वामित्र से श्लोक से ही मानो राम रक्षा स्तोत्र से ही चौपाई लिखी है, सहस नाम सम सुनी शिव बाणी।
मैंने।
पार्वती माता ने जब सुना तो जपी जेई पिय संग भवानी सहस नाम। एक बार कोई राम जप दे तो भगवान विष्णु के एक हजार नाम हो जाते।